नमस्कार दोस्तों, home making with Apeksha channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ये देखिए दोस्तों, जो आप ये हैंगिंग प्लांटर देख रहे हैं, मैंने बिल्कुल ही ज़ीरो कॉस्ट में तैयार किया है और बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से। तो इसके लिए मैंने जो ये इस तरीके की गदा आती है हनुमान जी की, बच्चे खेलते हैं, ये जल्दी ही टूट जाती है उनके खेलने से। देखिए छोटे वाला दिखा रही हूँ इस टाइप के। तो ये मेरे पास टूटे फूटे बहुत पड़े थे और मैं सोच रही थी कि इनका मैं क्या करूँ। तो मुझे ये बहुत अच्छा यूज लगा कि मैं इनको जो हैंगिंग प्लांटर है वो बना लेती हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हमें इसमें होल करने होंगे ताकि हम इसको हैंग कर सकें। तो जो ये देख रहे हैं ऊपर वाला हमें कट करना होगा और इसके साइड में हम होल करेंगे। इसके लिए आपको ये इस टाइप की जो रस्सी या डोरी जो होती है एक वो वाली चाहिए क्योंकि हैंग करना है। और दूसरा आपको होल करने के लिए आप किसी भी जो कील होती है उसका यूज कर सकते हैं या फिर पेचकस का यूज कर सकते हो। तो इस तरीके से आंच पे पहले गर्म करेंगे और अच्छे से जब ये गर्म हो जाएगी तो हम इससे होल करेंगे, बहुत इजीली हो जाएगा। तो इसको हम तीन या चार मार्क कर लेते हैं इक्वल डिस्टेंस पे और उसके बाद हम इसको इसमें होल कर देंगे। और ये ऊपर वाला जो है हम कट करेंगे तो हम होल नीचे करेंगे। देखिए यहाँ पे अगर आपको कट नहीं करना होता तो आप ऊपर कर देते हैं, लेकिन फिर इसका मुंह बहुत ही ज़्यादा मतलब नैरो है तो हम हमें चाहिए कि इसमें अच्छे से मिट्टी की हम आ, कर सकें और इसमें खाद पानी अच्छे से दे सकें, तो हमें थोड़ा सा मुंह इसका जो है खुला चाहिए। तो इसके लिए हम इसको कट करेंगे। इस तरीके से मैंने देखिए सब में होल कर लिए हैं एक कील लेके, और आप पेचकस की हेल्प से भी कर सकते हो, बहुत इजीली हो जाएगा। और अब आपने क्या करना है, देखिए 20 से 22 इंच जितना भी लंबा आपको हैंग करने के लिए जितनी भी डोरी चाहिए उतना ही आप लें। तो मुझे यहाँ 20 से 22 इंच चाहिए थी क्योंकि हमें अंदर भी नोट लगानी है इनके और ऊपर भी नोट लगेगी। तो इस तरीके से तो तीन तीन किए हैं मैंने, और ऊपर नोट आ जाए और अंदर आ जाए उसका भी आप देख लेना। उसी हिसाब से हम इसको ये देखिए इस तरीके से हैंग करने के लिए हम इसको बना लेंगे। तो हम पहले डोरी को इसके अंदर से निकालेंगे और नोट लगा देंगे। ये देखिए, और अब ये हिलेगी नहीं, ये देखिए इस तरीके से। तो सारे हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने तैयार कर दी है। अब हमें हैंग करने के लिए ऊपर भी नोट लगाने के बाद ये देखिए डोरी को इस तरीके से करेंगे ताकि हुक में डल जाए और ये हैंग हो पाए। अब हमारा रह गया इसको जो इसका मुंह है वो हमें थोड़ा सा, ताकि हम हाथ वगैरह डाल सकें, तो उसको थोड़ा चौड़ा करेंगे। इसके लिए हम किसी कटर की हेल्प ले सकते हैं या फिर आप नाइफ़ को गर्म करके कट कर लें। तो मैं यहाँ कटर से इसको कट कर रही हूँ क्योंकि बहुत ही हल्का है, जल्दी भी हो जाता है। तो ये देखिए हम इसको कट कर लेंगे। और अगर आपको कट नहीं करना तो आप जो आपने होल बनाए हैं डोरी के लिए वो इनको आप ऊपर भी लग कर सकते हो। ये देखिए हम इसको इस तरीके से कट कर लेंगे।
और ये देखिए, सारे ही हम इसी तरीके से तैयार करेंगे ताकि इसमें जब भी हमें खाद खुद डालनी है तो इजीली डल जाए। अब हम इसमें इनमें मिट्टी भर देंगे। ये मिट्टी हमने पहले से तैयार कर रखी है, इसमें जो गोबर की खाद है वो भी मिक्स है, तो इसको हम डाल लेंगे। और इसी तरीके से फिर इसमें जो भी आपको क्लाइंबर टाइप या फिर मनी प्लांट टाइप, तो इस तरीके से आप ले सकते हो प्लांट, और इनको हम इसमें लगा देंगे। ये मैंने मनी प्लांट वाला भी लिया है, तो इनको हम इसमें अरेंज करेंगे अच्छे से। और ये बहुत सुंदर लगेगा दोस्तों, बिल्कुल फ्री में हमारे जो हैंगिंग प्लांट है वो प्लांटर हैं वो तैयार हो गए हैं। कुछ भी हमें कुछ अगर हाँ अगर आप इसको मल्टी कलर में कलर करना चाहो तो बहुत सुंदर लगेंगे। आप अलग-अलग कलर से जो इसकी ये शेप बनी हुई है पीस टाइप, तो उसको आप अलग-अलग कलर से कलर कर लें। और ये देखिए हमारे जो प्लांटर हैं वो तैयार हो गए हैं। अब हम इनको हैंग करेंगे। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों? अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और एक लाइक तो बनता ही है, कर दीजिए। <laughs> चलिए अब हम इनको हैंग कर देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे जो हैंगिंग प्लांटर है बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट में तैयार हो गए हैं। आप भी इसी तरीके से किसी भी वेस्ट मटेरियल को यूज़ कर सकते हैं, कोई बास्केट वगैरह। Thank you दोस्तों, बाय बाय।